इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं लौकी के पौधे के ऊपर कि आप अपने लौकी के पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा फल और फूल कैसे पा सकते हैं। तो स्वागत है आप सभी का हमारे green pari gardening चैनल पर। यदि आपने लौकी का पौधा अपने घर पर किसी पॉट में या फिर अपने खेत में लगाया हुआ है और उस पर फल और फूल बहुत ही कम आते हैं या फिर आपके पौधे की जो ग्रोथ है वो रुक गई है, आपका पौधा अच्छी तरीके से ग्रो नहीं कर रहा है, तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको लौकी के पौधे के लिए कुछ ऐसी केयर टिप्स बताने वाला हूं जिनसे आपका जो लौकी का पौधा है वो पूरी तरीके से फल और फूलों से भर जाएगा। साथ ही साथ मैं आपको इस पौधे के लिए एक ऑर्गेनिक fertilizer भी बताऊंगा जिससे आपके पौधे की ग्रोथ बहुत ही अच्छी तरीके से चलेगी और पौधे पर ढेर सारी लौकियाँ आएंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। ये देखिए दोस्तों, ये है हमारा लौकी का पौधा जिसे हमने अपने खेत में लगाया हुआ है। और दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो लौकी का पौधा है ये पूरी तरीके से ग्रीन और हेल्दी बना हुआ है और इसकी जो ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छी तरीके से चल रही है और पौधे पर ढेर सारे छोटे छोटे फल आए हुए हैं। और दोस्तों इसी तरीके से ये जो लौकी का पौधा है ये ढेर सारे फल और फूलों से भरा हुआ है। जैसा कि दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं, यहाँ पर भी आपको ढेर सारे फूल नज़र आ रहे होंगे जो कि कुछ ही दिनों में फल में भी बदल जाएंगे। और ये देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एक छोटा सा फल आया हुआ है। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं पौधे की केयर टिप्स के बारे में कि हमें लौकी के पौधे की जो केयर टिप्स है वो कैसे करनी है ताकि हमारा जो लौकी का पौधा है वो इसी तरीके से फल और फूलों से भर जाए। तो दोस्तों आपको अपने लौकी के पौधे को किसी ऐसी जगह पर लगाना है जहां पर छः से सात घंटे की सनलाइट आती हो, क्योंकि सनलाइट से हमारा जो पौधा है वो अच्छी तरीके से ग्रो करता है। और इसके अलावा दोस्तों आपको अपने पौधे की जो सॉइल मीडिया है यानी कि मिट्टी, उसकी महीने में लगभग तीन से चार बार अच्छी तरीके से निराई गुड़ाई ज़रूर करनी है, क्योंकि गुड़ाई करने से हमारे पौधे की जो रूट्स होती हैं यानी कि जड़, वो अच्छी तरीके से ग्रो करती हैं और फैलने लगती हैं, जिससे कि हमारे पौधे पर ज़्यादा से ज़्यादा फल और फूल आने के चांस भी बढ़ जाते हैं। तो अब दोस्तों बात आती है वाटरिंग की कि हमें अपने लौकी के पौधे में कितना पानी देना है। यदि आपके लौकी के पौधे पर फूल बन रहे हैं तो आपको अपने लौकी के पौधे की जो मिट्टी है उसमें हमेशा हल्की सी नमी बनाए रखनी है पानी की। आपको ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करनी है, क्योंकि यदि आप लौकी के पौधे में ज़्यादा ओवर वाटरिंग करेंगे तो आपके लौकी के पौधे पर जो फूल आएंगे वो झड़ जाएंगे, जिससे कि आपके लौकी के पौधे पर फल बहुत ही कम बनेंगे। तो दोस्तों आपको इन बातों का ध्यान रखना है। और इसके अलावा दोस्तों आपको अपने लौकी के पौधे में समय-समय पर fertilizer भी यूज करते रहना है। तो चलिए मैं इस वीडियो में आपको जो fertilizer बताने वाला हूं लौकी के पौधे के लिए, उससे आपका जो लौकी का पौधा है वो इस पौधे की तरह ढेर सारे फल और फूलों से भर जाएगा। जैसा कि आप सामने इस पौधे को देख पा रहे हैं, इस पर ढेर सारे छोटे और बड़े फल आए हुए हैं और पौधा जो है पूरी तरीके से ग्रीन और हेल्दी बना हुआ है। तो इसी तरीके से आप अपने लौकी के पौधे से इतनी ज़्यादा फल और फूल प्राप्त कर पाएंगे। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ उस fertilizer के बारे में कि मैंने इस पौधे में कौन सा fertilizer यूज किया है। तो चलिए उसके बारे में अब जान लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, जैसा ही आप सामने देख पा रहे हैं, यहाँ पर हमने fertilizer बनाने के लिए एक प्लास्टिक का डब्बा लिया हुआ है, जिसमें हमने लगभग 400 सौ वाटर लिया हुआ है, जिससे कि हम अपने लौकी के पौधे के लिए fertilizer बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके अलावा दोस्तों हमने एक और चीज़ ली हुई है। तो ये देखिए दोस्तों, जैसा ही आप सामने मेरे हाथ में देख पा रहे हैं, ये है वो चीज़। तो दोस्तों ये है प्याज के छिलके और इनसे हम fertilizer बनाकर तैयार करेंगे। और दोस्तों ये जो fertilizer बनकर तैयार होगा इसे onionpeel fertilizer कहते हैं, जो कि हमारे पौधों के लिए बहुत ही पावरफुल खाद होता है। और दोस्तों आप इस खाद का यूज किसी भी पौधे में कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं ये जो प्याज के छिलके हैं इनको इस 400 सौ एम एल वाटर में डाल देता हूँ, ताकि ये जो fertilizer है ये बनकर तैयार हो सके। तो चलिए हम इसको डाल देते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने ये जो प्याज के छिलके थे इनको मैंने इस 400 सौ एम एल वाटर में डाल दिया है। और डालने के बाद दोस्तों हम इसको एक बार अच्छी तरीके से घोल लेंगे, ताकि ये जो प्याज के छिलके हैं इस पानी में अच्छी तरीके से मिक्स हो सकें। तो चलिए इसको हम एक बार घोल लेते हैं। तो सामने आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर हमने इनको अच्छी तरीके से घोल लिया है। और घोलने के बाद दोस्तों हम इसको लगभग 24 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, ताकि ये जो fertilizer है ये पूरी तरीके से बनकर तैयार हो सके और इसका यूज हम अपने लौकी के पौधे में कर पाएँ। तो दोस्तों आपको भी इसी तरीके से इस fertilizer को बनाना है और बनाने के बाद अपने लौकी के पौधे में इसका यूज करना है। तो चलिए इसको छोड़ देते हैं 24 घंटे के लिए और मिलते हैं 24 घंटे बाद और देखते हैं इसका क्या रिजल्ट मिलता है। तो ये देखिए दोस्तों, 24 घंटे पूरे हो चुके हैं और 24 घंटे बाद हमारा ये जो fertilizer है उसका कलर देख सकते हैं आप, पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। यानी कि अब ये जो fertilizer है ये पूरी तरीके से बनकर तैयार हो चुका है और अब इसका यूज हम अपने पौधे में कर सकते हैं। तो दोस्तों fertilizer का यूज करने से पहले हम इन प्याज के छिलकों को अलग कर देंगे। तो ये देखिए, जैसा ही आप सामने देख पा रहे हैं, यहाँ पर हमने अपने जो प्याज के छिलके थे उनको अलग कर दिया है और अब ये जो fertilizer है पूरी तरीके से तैयार है पौधे में डालने के लिए। और दोस्तों ये जो onionpeel fertilizer है ये पूरी तरीके से ऑर्गेनिक fertilizer है। आप इसका यूज किसी भी पौधे में कर सकते हैं, चाहे वो फूल वाला पौधा हो या फिर फल वाला। ये आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा पौधों में और इसका यूज करने से आपका जो पौधा है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा फल आएंगे और फूल वाला है तो उस पर फूल आएंगे। तो चलिए अब मैं इस fertilizer को अपने पौधे में डाल देता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने fertilizer डालने से पहले अपने पौधे की जो मिट्टी है उसकी पहले ही गुड़ाई कर ली है। और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने अपने पौधे की जो मिट्टी है उसमें हल्की सी पानी की नमी भी बनाई हुई है। तो चलिए अब हम अपने पौधे में fertilizer को डाल देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने fertilizer ले लिया है और इसको हम अपने पौधे में डाल देते हैं। तो ये काम करना है आपको अपने लौकी के पौधे पर।
तो आपको हमारी आज की ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। हम आपसे फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.